जी दोस्तों, पाँच साल हो गए हैं, काफ़ी लोग जो है पाई के ऊपर वर्क किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, बस उनको काफ़ी चीज़ों का जो है मसला पेश आ रहा है। तो मैं बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा, आपने देखना है। मैं स्टार्ट में बता दूंगा कि क्या क्या चीज़ जो है यहाँ पे मैं शेयर करूंगा। आपकी जो भी समस्या, जो भी प्रॉब्लम है, आपने वीडियो के अंदर देखनी है। अगर आपके काम की चीज़ इस वीडियो के अंदर है तो आपने देखनी है, नहीं है तो आपने लीव कर देनी है। आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। मेन चीज़ें, मेजर चीज़ें जो कि आप दोस्तों के पॉइंट्स थे मैंने लिख लिए थे और इसके ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ। यहाँ पे मैं बहुत सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा इसके मेनट के हवाले से, इसका मेनट कब आ रहा है, टोकन की सेलिंग के हवाले से। मेन मसला ये आ रहा है जिनके पास उनके टोकन आ रहे हैं तो सेल करने के लिए उनके साथ इशू ये आ रहा है कि उनके साथ स्कैम हो रहे हैं या उनके जो टोकन है वो सेल ही नहीं कर पा रहे। इस हवाले से इसके बाद जो है चेकलिस्ट, जो कि आपकी चेकलिस्ट जो है वो मिस हो रही है, उसके हवाले से, लॉकअप के हवाले से, और कुछ ऐसे मेंबर्स हैं जिनका वैलेट ओपन नहीं होता, मींस कि उनका पासफ्रेज वर्क नहीं करता या उनका पासफ्रेज जो है वो लॉस्ट हो गया। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, अगर आपके काम की चीज़ हो तो डिटेल के साथ सुनिएगा। हर चीज़ की मैं क्लियर और सिंपल लफ्ज़ों के साथ आपको वजाहत करके दूंगा ताकि आपको जो है ये समझ आ जाए। सिंपल सी चीज़ें हैं। यहाँ पे आपने करना है क्या है, मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ मेनट का। मेनट के ऊपर आपने क्या करना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे करता जाऊं कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल के आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें। दिल से सपोर्ट करें यार, आपके दिल से सपोर्ट की ज़रूरत है। जैसे मैं आपको दिल से सपोर्ट करता हूं तो आप भी वैसे सपोर्ट करें, जैसे मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ आप भी सारी वीडियो देखा करें, तो कोई चीज़ मिस ना किया करें। व्हाट्सएप चैनल, टेलीग्राम चैनल लाजमी ज्वाइन करें। डेली वहाँ पे अपडेट जो है मैं शेयर करता हूँ ताकि आप डेली की अपडेट देख के जो है वहाँ से फ़ायदा हासिल कर सकें और डेली कॉम्बो वगैरह हर चीज़ वहाँ पे शेयर होती है। सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगा मेनट के हवाले से। मेनट कब लॉन्च होगा? सबसे पहला सवाल यह है कि मेनट लॉन्च करने के लिए सबसे पहले टीम की रिक्वायरमेंट ये है कि पहले हम जो है पंद्रह मिलियन लोगों की केवाईसियाँ करेंगे। जैसे आप हैं, मैं हूं, हमारी जो केवाईसी है पाई की पंद्रह मिलियन जब तक कंपनी पूरी केवाईसियाँ नहीं करेगी और दस मिलियन जो वैलेट है उनके अंदर ट्रांजैक्शन पाई जो है ट्रांसफ़र नहीं करेगी, तब तक जो है यहाँ पे क्या होगा, मेनट इनका नहीं आएगा। बट होपफुली उम्मीद ये है 2024 के अंदर इसका मेनट लॉन्च हो जाएगा, मुझे 80% उम्मीद है। बाकी देखते हैं, let's see क्या करते हैं ये। इसके अलावा पाई के सेलिंग के हवाले से बात करूं, सबसे पहले मैं आपको मशवरा ये दूंगा कि होल्ड रखें। अगर आज रेट इसका देखा जाए ब्लैक मार्केट के अंदर, मैं खुद भी बाय करता हूं, अगर आप सेल करना चाहें तो मेरे साथ भी कांटेक्ट कर सकते हैं। विद इन पाँच से दस मिनट के अंदर आपको पेमेंट मिलती है। ऑलरेडी हज़ारों लोग पाई सेल करते हैं। मेरा चैनल, मेरा व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह पाई के नाम से ही है, क्योंकि मैं पाई का वर्क शुरू से ही करता हूँ। अगर अब मैं मशवरा बरादराना दूंगा, होल्ड कर सकते हैं, होल्ड कर लें, रिस्की है। जब ये लॉन्च होगा, मेनट आएगा, हो सकता है इसका रेट जो एक डॉलर दो डॉलर चला जाए।
वैसे इसकी प्राइस गूगल के ऊपर जाके देखें तो वहाँ पे तकरीबन छत्तीस रुपये है, सॉरी छत्तीस डॉलर जो है वहाँ पे प्राइस इसकी शो होती है। इसके अलावा काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें जहाँ पे चौंतीस सौ डॉलर प्राइस शो होती है, बट ये सारा कुछ फेक है, इतनी प्राइस नहीं आने वाली। तो इसकी जैसे हाइप क्रिएट हुई हुई है तो लोगों के पास टोकन वैसे तो ज़्यादा नहीं है, बट इसकी प्राइस भी इतनी नहीं है, नहीं आ सकती, एक डॉलर तक आ सकती है, उम्मीद है। तो ठीक है, प्राइस के हवाले, सेल के हवाले से मैंने आपको बता दिया। प्राइस इसकी आज के रेट की, आज डेट देख लें, पाँच अगस्त है। पाँच अगस्त को इसका जो रेट है मार्केट के अंदर ब्लैक में जो लोग लोग बाय करके होल्ड करें उसमें इसकी जो वैल्यू, इसका रेट है वो है एक सौ पंद्रह रुपये। आज से दो दिन पहले चले जाएं, रेट इसका था दो एक सौ पच्चीस रुपये, एक सौ तीस रुपये, एक सौ इकतीस रुपये। आज इसका रेट एक सौ पंद्रह है, मे बी अब कम कम हो गया हो। मैं थोड़ा बिजी था अपने कामों में तो चेक नहीं किया। ठीक है, एक सौ पंद्रह आज का रेट पाँच अगस्त का। इसके अलावा आता है चेकलिस्ट। चेकलिस्ट के लिए ऊपर यहाँ पे स्क्रीन आपको नज़र आ रही होगी, यहाँ पे आपको नज़र आएगा मेननेट। मेननेट के ऊपर क्लिक करें, यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको जो है शो होती हैं, जो कि यहाँ पे आपको दूसरे नंबर पे ट्रांसफर एबल बैलेंस और माइग्रेट जो है यहाँ पे मेननेट आपको नज़र आता है। तो यहाँ पे इसके नीचे आपको एक ऑप्शन नज़र आता है मेननेट चेकलिस्ट, ये मैं आपको यहाँ पे शो करवा रहा हूँ। मेननेट चेकलिस्ट है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपकी चेकलिस्ट जो है वो आपको नज़र आएंगी। सारी चेकलिस्ट आपने कंप्लीट करके रखनी है। कैसे, अभी आपको यहाँ पे ओपन हो जाए, मैं आपको दिखाता हूँ। सारी चेकलिस्ट आपकी ग्रीन होनी चाहिए। अगर यहाँ पे कोई एक चेकलिस्ट अगर आपकी मिस है तो उसको आपने चेक करना है, उसके अंदर आपका मसला क्या आ रहा है। मोस्टली लोगों का जो है ए दो जो है वो मिस होती हैं। एक जो है उनका केवाईसी रिजल्ट के ऊपर ये जो ओपन हो चुकी है, यहाँ पे देखें, यहाँ पे नाइन जो है स्टेप है, तो तकरीबन इसके इस अकाउंट के कितने वेरीफाई हैं, सात, आठवां नौवां रहता है। आठवें के ऊपर क्या कह रहा है वो बिट गेट सॉरी केवाईसी जो है रिजल्ट वो अभी तक यहाँ पे इनका अनाउंस नहीं हुआ, मतलब केवाईसी इनकी पेंडिंग में है। इसके अलावा इसके बाद लास्ट ऑप्शन शो होता है माइग्रेट टू मेननेट। ये दो ऑप्शन मोस्टली लोगों को जो है इनके ऊपर इशू आता है। अब ये जो है आ, इसका मतलब ये है कि आपकी केवाईसी के अंदर कोई मसला था। ये भी अकाउंट मेरा है, मैंने आप लोगों के लिए केवाईसी का अकाउंट केवाईसी की थी ताकि आपको चेक करवाऊं कि अगर फेक यहाँ पे हम जो है डाटा डालते हैं तो अकाउंट जो है वेरीफाई करते हैं या नहीं करते। बट इनकी टीम बड़ी स्ट्रांग है, तो मैंने यहाँ पे सिर्फ अपना फेक नाम दिया था जस्ट, बाकी हर चीज़ ओरिजिनल दी थी। एक मेरा अकाउंट है जिसके ऊपर हर चीज़ ओरिजिनल दी थी, वो वेरीफाई हो गया, ये वेरीफाई नहीं हो सका। इसके ऊपर मैंने नाम जो है जस्ट आप लोगों को दिखाने के लिए बनाया कि अगर यहाँ पे फेक डालते हैं तो फेक डालने से केवाईसी अगर हो जाती है तो मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो आप लोगों की वजह से मेरा ये अकाउंट जो है तकरीबन तीन साल से जो है यहाँ पे पेंडिंग में लटक चुका है। कोई मसला नहीं है, आपसे कुछ भी प्यारा नहीं है मुझे। यहाँ पे ये आ, इसके लिए आपको वेट करना होगा, अभी इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। मोस्टली चीज़ें मैंने वीडियो आपको वगैरह शेयर की थी कि वहाँ पे जाके अप्रूवल रिक्वेस्ट डालें, अगर रिक्वेस्ट डालने से अप्रूव कर देते हैं तो ठीक है, बट वहाँ पे अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया। काफ़ी लोगों को यहाँ पे हेल्प भी हुई, उनका अकाउंट वेरीफाई भी हुआ। बाकी ये जो टास्क आपको नज़र आ रहा है माइग्रेट टू मेननेट, ये जब जाके आपका ग्रीन होगा जब आपका ये वाला बैलेंस, थोड़ा सा बैक करता हूँ, ये वाला बैलेंस कहाँ गया, ये वाला बैलेंस जो है आपका यहाँ पे आ जाएगा माइग्रेट होके, ये आपका ऑटोमेटिक ग्रीन हो जाएगा। फिर आपके टोकन आपके वैलेट में आ जाएंगे, वहाँ से आप इनको सेल आउट कर पाएंगे। ठीक है, सेल के हवाले से बता दिया, चेकलिस्ट बता दी, लॉकअप सेटिंग मेन चीज़ यार ये आती है, जब आप लोग केवाईसी वगैरह कर लेते हैं, हर चीज़ आपकी हो जाती है, टोकन सेल करने आते हैं, तो आपका आगे बैलेंस जो है वो लॉकअप होता है। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक मुक्का मार दें सब्सक्राइब वाले बटन पे, ताकि मेरा चैनल आपके पास सब्सक्राइब होके आ जाए। साथ बेल के आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक लाजमी करना है। ठीक है, लॉकअप का यहाँ पे आपको ये भी ऑप्शन नज़र आता है जहाँ पे कॉन्फ़िगर लॉकअप रेट, ये आपने क्या करना है, यहाँ पे जो है आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये परसेंटेज आपको कुछ इस तरह की शो होगी, आपने इसको जो है 90% कर देना है। ठीक है, ऊपर वाले को क्या करना है 90% कर देना है और नीचे वाले को टू वीक करें या सिक्स मंथ करें। मैंने यहाँ पे इस अकाउंट की सिक्स मंथ की, एक की मैंने टू वीक की, तो इससे ज़्यादा आपने नहीं करना है, नहीं तो आपका टोटल बैलेंस लॉक हो जाएगा एक साल के लिए या तीन साल के लिए। अगर आप अपना लॉकअप नहीं करते, ऑटोमेटिक भी ये लॉकअप हो जाएंगे आपके टोकन, तो आप अनलॉक नहीं कर सकते, कोई आपके पास हल नहीं होगा जब तक ये कंपनी जो है नहीं बोलेगी। ऐसा करके फिर आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा यहाँ पे इंक्रीज कमिटमेंट। यहाँ पे अगर कमिटमेंट के ऊपर अगर मैं क्लिक करूँ तो ये नहीं करेगा क्योंकि ऑलरेडी मेरी कमिटेड है, ऑलरेडी कमिटेड आपको उसने भी बता दिया। ठीक है, तो यहाँ पे मैं अगर इंक्रीज करता हूँ एक साल के लिए तो फिर अगर यहाँ पे आके कमिट करता हूँ तो फिर कमिट हो जाएगा। ऐसा मैं नहीं करने वाला, बस दो सिक्स मंथ ही काफ़ी है, इतना ही मैंने वेट कर लिया यार केवाईसी के रिजल्ट के लिए, तो इतना नहीं हो सकता। इसके अलावा आता है पास फ्रेज। जब आप अपना वैलेट ओपन करते हैं तो पास फ्रेज आपको पता ही नहीं चलता, आपसे लॉस्ट हो जाता है, आप कॉपी नहीं कर पाते, नेक्स्ट नेक्स्ट करके आप अपना वैलेट ही ओपन कर लेते हैं। कुछ लोग अपना फिंगर लगाते हैं, पास फ्रेज भूल जाते हैं, तो इस हवाले से आपको बताऊंगा कि अभी आप अपना वैलेट होल्ड रखें, एक और अकाउंट क्रिएट कर लें, उसकी हर चीज़ अपनी संभाल के रखें, इस अकाउंट को साइड पे रख दें, इसको एक नोटबुक के अंदर जो है लिख के रख दें। अगर इसका जो है पास फ्रेज अगर आप रीसेट करते हैं, जो आपका बैलेंस यहाँ पे माइग्रेट वाला है ये आपको रिसीव नहीं होने वाला। ठीक है, ये जो है ट्रांसफ़र होगा जो आपका पहले पास फ्रेज लगा हुआ था उस वैलेट के अंदर। ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी आप इसको जो है कमिटमेंट कर देते हैं ना, यहाँ पे जो चेकलिस्ट वाली यहाँ पे मैं आपको शो करवाऊँ, यहाँ पे आपका उस वैलेट का जो है एड्रेस, पब्लिक जो एड्रेस है वो यहाँ पे जो है कमिट हो जाता है, जिस वजह से उस वैलेट के अंदर आपके टोकन चले जाते हैं जिसका पास फ्रेज ही आपके पास नहीं होता। जब आप न्यू क्रिएट करते हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। न्यू क्रिएट कर लें, उसके ऊपर अपनी mining करते रहें, उसको साइड पे करते हैं। हो सकता है जब ये विड्रा करें, चेकलिस्ट कंप्लीट कर दें और जब इनका मेननेट आ जाए कोई अपडेट दें कि अगर आपके पास पास फ्रेज जो है वो लॉस्ट हो गया तो आप इस तरीके से जो है उसे रिकवर भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर कोई क्वेश्चन हो, क्वारी है तो आप कमेंट कीजिए, आपका भाई आपको रिस्पॉन्स करेगा। So thanks for watching.